ही गाईज विलकॉम बैक टू टॉइस बासार आज मैं लेकर के आया हूं आपके पास यह हमारा नया हाउस पपी सेविंग बैंग यह हमारा पिगी बैंग है जो की बहुत ही मज़ेतार है मेरे जीते में पुराने फरेंट से उनको तो इसके बारे में बहुत अची से पता होगा तो चोलो फटा-फट से देर ना करते हैं मैं करता हूं इसे अन्बाक्सर दिखाता होगा कि इतना अमेजिंग है अगर आपका बर्थ 90 के पहले का है तो 100% मैं स्योर हूं कि आपको इसके बारे में जरूर पता होगा तो मुझे कमेंट बताना फटा-फट से देखते हैं किसके कितने यादे अच्छी है तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ यह हमारा एक हाउस होता है जो कि बहुत ही ब्यूटिफूल हाउस रहता है जिसमें की रहता है एक पपी और इसके डोर मैट पे आप देख रहे हो एक स्विच रहता है एक स्विच जैसा खुछ रहता है यहां पर आप कौईंस रखो तो वह डॉगी आएगा और आपके को लेकर करके अंदर चला जाएगा जी आप बिल्कुल ऐसा ही होता है बहुत ही इंटरस्टिंग होता है यह यह आप देखरो बहुत ही अच्छा है यह प्लास्टिक के मेटरिल का हाउस होता है और इसमें रहते हैं हमारे यह चाभी यह अधिश्य करके फिटाफट से मेरे पाश इतने सारी कोई से जोगे मैंने सेव की हैं तो जो एक दिखाने वलाँ आपको यह आम वेजिंग सकें तो मैंने यहां पर इस कोईन को रखा अरे वा अपने दिखा कैसे आया हमारा डॉग यह ले गया हमारे को अरे भाई रूप जा मेरे अंगली को तो नहीं ले करके जाएगा ना यह दोगी आता है और सारे को ले करके चला जाता है और सारे कोईन्स हमारे इसमें जमा हो जाते हैं और हम इस कैप की मदद से सब्सक्राइब सब्सक्राइब को निकाल सकते हैं तो दोस्तों आपको यह हमारा अंबेजिंग साथ नया पपी हाउस कैसा लगा मुझे ज़रूर comport आड यह हमारा पीगी बैंग इसमें हम पैसे भी सेव्थ कर सकते हैं पूरा वीडियो को कैसा लगा मुझे ज़रूर बताना पहले जो मैंने आपसे पूछा था कि कौन-कौन से लोग इसे जानते हैं पहले से मुझे कमेंट पे जरूर बताना बिल्कुल मत बुलना मुझे बहुत मज़ा हैगा आप सब के बारे में पढ़ने में और तो अगर वीडियो पसंद आये तो आपको लाइक और शेयर तो जरू